उसने चिंता की जब उस दुष्टात्मों से ग्रस्त वेक्ती ने उन शैतानों के समू की बहुत अधिक चिंता की उस विरोत के नीचे ताकि छटफटा कर वे कब्र के नीचे के शैतान भार निकल कर और इशू के पास आएं और खुद को उसके सामने दंदवट करें जब वो शैतान का समू वे शैतान कभी भी वापस नहीं आते यह जी उस शैतान के समू ने वहाँ उससे मिलने के लिए अपना रास्ता नहीं बनाया होता था और जब उसने उस परयास को करने के लिए बहुत अधिक चिंता की तो उसके विश्वास में खड़ा था एशू ने उससे शैतानों के इस समू को बार उसमें से निकालने के लिए परियाप्त चिन्ता की और इसकी दुष्टात्मौ से गरस्ट परिसिती चली गई थी उसने चिन्ता की जब आप चिन्ता करते हैं। तो और अब जब अंडे मनुषः ने ये के फाटक पर चिलाया है एशू यहुदी होने के नाते रोडिवादी यहुदियों के सभास्तल में अच्छी खासी भीड थी लेकिन जब उसने कहा इतना शोर क्या है उन्होंने कहा नासरत का इशू गुजर रहा है एक भविश्वक्ता कहा एशू हे दाउद के पुत्र ओ उसके पास्टर और याजकों के लिए क्या ही ताड़ना थी जो वहाँ पर खड़े थे लेकिन उससे चिंटाने की कि क्या पास्टर याजक और किसी और के कहने की वह रूची रखता था और उसने अपनी दृष्टी को पाने के लिए बहुत अजिक चिंटा की थी इसलिए वह पुकारने लगा जब वह अंदा मनश्य बैठा था और पुकारने के लिए उसने बहुत अधिक चिंटा की थी तो एशु ने उसे चंगा करने की बहुत अधिक चिंटा की वह कल आज और युगाने युक एक साहे जब आप चिंटा करते हैं तो वह चिंटा करता है लेकिन आपको पहले अधिक चिंटा करते हैं जो छे पुरुशों के साथ रहती थी उसके मसियत के परक्षने के चिंटा को पहचान गई और उसने इतनी अधिक चिंटा की इत्ता तक उसने उसके हर एक पाप को शमा कर दिया और उसे पानी को दिया वहां उस पानी को खिशने नहीं आई थी इसलिए उसने पहचान लिया उसने कहा शरीमान मैं मानती हूँ कि तुम एक भविश्वक्ता हो जब उसने इस तरी को बताया कि उसके साथ क्या गलत था और वे वो उस दिन के आने के लिए रुकी हुई थी केवल वो सारे कलिसिया के समुदाय में रहते आई थी उसे ऐसा करने का मौका नहीं मिला था लेकिन जब उसने एक मनशे को देखा जो उसे बता सकता था कि उसके साथ क्या गलत था उसने का शरीमान मैं मानती हूँ कि तुम एक भविश्वक्ता हो मैं जानती हूँ कि जब मसीह आएगा वो इन बातों को करेगा उसने कहा मैं वो हूँ यही बहुत है इस तरी ने चिंता की उसने अपने पाने के घड़े को छोड़ दिया और वो शहर की और चली गई और उसने कहा आकर एक मनशे को देखो जिसने मुझे उन बातों को बताया जो कुछ मैंने किया है क्या ये वही मसीह तो नहीं है वो कुछ राप की तरह ही थी उसने चिंता की इत्ता तक उसने पूरे शहर को जागरित कर दिया उसने चिंता की क्योंकि कुछ किया गया था परमानित वचन को पूरा किया गया था और वास्ताविक पक्का बनाया और उसने चिंता की उसने परवाने की कि पुरुशों ने क्या कहा या किसी और ने क्या कहा उसने इसे देखा था जब ये घटित हुआ वो वहाँ पर थी इस तरी ने चिंता की और उसने अपने लोगो की चिंता की इक उसने उन में से हरे को बताया और इसने सारे शहर को एशू मषीफ पर विश्वास करने का कारण बना दिया इस्टिर ने चिंता की और उसने चिंता की निष्य ही उसने की एशु ने आज के संदेश के लिए इतनी अधिक चिंता की ताकि इन उनी कामों को पूरा करे जैसा उसने कहा था इतना तक की वो मर गया और फिर से जी उठा ताकि उन लोगों को पवित्र आत्मा के द्वारा भेजे वो साहक उसकी सेवकाई को दिखाने के लिए कि वो अब भी जीवित है उसने बहुत अधिक चिंता की क्या हम नहीं करेंगे यही वो बात है क्या हम चिंता नहीं करेंगे वो इस सेवकाई के लिए मरा वो इसके लिए मरा जिससे की पवित्र आत्मा या इस दिन के लिए हो सके ताकि इन बातों को दिखाए उसने आपकी चिंता की उसने इसे यहां लाने की चिंता की उसने उस बयान को देने की चिंता की उसने चिंता की क्योंकि उसने आपसे प्रेम किया उसने इसे करने के लिए बहुत अधिक चिंता की, इसके लिए पवितर आत्मा को भेजा, आज की सेवकाई को बनाता है। इसी तरह से उसने थाबित किया, उसने उस दिन की चिंता की, क्योंकि वो इसे प्रमानित करने आया, जो परमिशन ने कहा वो होगा, इसी कारण से इस तरह ने उसे पैचान लिया. उसने कहा, मैं जानती हूँ, जब मसीह आएगा, वो एक भविश वक्ता है, जब मसीह आएगा, तो वो हमें इन बातों को बताएगा, देखो, उसने परमेशन के वच्चन के बारे में इतनी अधित चिंता की, ताकि वो इसे उस महीला को प्रमानित करे, आमीन. अब उसने पवित्रा आत्मा को भेजा, जिससे इस मांसिक विचारधारा के इस दिन में, जिससे वो उसी पवित्रा आत्मा के द्वारा हमारे जरिये से साविच कर सके, कि वो अब भी मसीह है, इसे उसी तरह से साविच करता है, वो कल, आज और युगान युग एक्सा है. अब सवाल यह है कि क्या आप चिंता करते हैं? आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? यह यहां पर है. यह बार बार और हर बार साबित होता आया है. क्या आप इतना अधिक चिंता करते हैं कि इस पर विश्वास करें? क्या आप इतना अधिक चिंता करते हैं कि अपने पापों को सुईकार करें कि ये आप गलत हैं अपने अविश्वास को अंगिकार करें और इसे सुईकार करें क्या आप इतना अधिक चिंता करते हैं कि इसे सुईकार करें उसने मरने और फिर से जी उटने के लिए इतनी चिंटा की ताकि इसे आप के लिए लेकर आए क्या आप इसे सुईकार करने के लिए अधिक चिंटा करते हैं मैं सोचता हूँ कि यह नू के समय से होते हुए पूरी तरह से साबित हुआ है बहुत ही पहले वह उत्पत्ति से होते हुए पूरी तरह से साबित हुआ है हमारे पास इस सब को लेने का समय नहीं है लेकिन आप देखते हैं कि वह आपकी चिंटा करता है और वह मरा जिससे कि आप चिंटा कर सकें जिससे कि आपके पास एक जरिया हो सकें और उसने उस जरिये को लाया है उसने कहा कि वास्तों में वो जरिया क्या होगा क्या करेगा और अब यहां आज वो दिखा रहा है यही वो सत्य है अब इस बुरे घड़ी में जिसमें हम रह रहे हैं क्या आप इसके बारे में इतनी अजिक चिंटा करते हैं अपने पूरे हिर्दे से इसे विश्वास करते हैं चाहे आप एक प्रातना पंक्ती में आएं या जो कुछ भी है यह वो नहीं है क्या आप चिंटा करते हैं अपनी चिंटा को इस पर डाल दो वो आपकी चिंटा करता है इसके प्रती इमांदार बने रहे आपको इमांदार बनने के प्रती अधिक चिंटा करना होगा क्योंकि उसने अपने एक प्रमानित वचन के द्वारा साबिट किया है कि वो चिंटा करता है उसने इसे भेजने की प्रती गया की है वो इसे कर चुका है उसने वचन में प्रती गया की है यहां है यह वो चिंटा करता है अब आपके बारे में क्या वो है उसके बाद आपको चिंटा करना चाहिए उसने इतनी अधिक चिंता की, कि आपके लिए हरे शत्र को जीत लिया, आपको इतना ही करना है कि सचे बने रहें और इसे विश्वास करें उसने मौत पर विजय प्राप्त की, जै पाने के लिए मिर्थियो कुछ भी नहीं है, इस पर पहले ही जै पा लिया गया है, जै पाने के लिए बिमारी कुछ भी नहीं है, यह मसी के जीतने के लिए नहीं है, इसे पहले ही जीत लिया गया है, मुझे बस इसे विश्वास करने क लिए अधिक चिंता करना है क्या आपको डर लगता है कि किसी और ने आपको जो बताया है क्या आपको डर लगता है कि कली से आपको क्या कहेगी क्या आप शेतान का आमना सामना करने के लिए खड़े रहने से डरते हैं कहें मैंने अपने पापो को अंगिकार किया है मैंने सारी चीजों को एक तरब रख दिया है मैंने हर एक वचन पर विश्वास किया है मैं यहां हूँ प्रभू मुझ में एक चिंता को निर्मान करें आपने मेरी चिंता की मैं आपके चिंता करता हूँ मुझ में आपके अपके निर्मान करें कर दो